दोस्तों spy camera की रेंज में एक और camera आप लोगों के लिए लेके आया हूं। बहुत ही छोटा सा camera है और इस कैमरे की खासियत ये है कि आपकी उंगली के ऊपर ये camera टिक जाता है, मतलब इतना छोटा सा है। काफी सारे कमेंट्स है मेरे पास में कि यार अमेज़न पर बहुत सारे spy कैमराज मिलते हैं, छोटे-छोटे कैमराज मिलते हैं, तो उसके बारे में यार कुछ रिव्यूज़ बनाए जाएं। तो इसी सीरीज़ के अंदर हम लोग लेकर आ गए हैं। हम लोगों ने मंगवा लिया इवन अमेज़न से स्पोर्ट्स डीवी एचडी वाले इस camera को। S Q eleven model number है, मिनी डीवी camera इसके ऊपर लिखते हैं, फुल एच डी लिखा हुआ है। अब ये सभी चीज़ें सच में है या नहीं है या फिर सिर्फ लिखने के लिए लिखते हैं, हमें नहीं पता। ज़रूर मैं आप लोगों को बताऊंगा, हर एक चीज़ को टेस्ट करेंगे। Full H D one nine two zero by one zero eight zero का रिजोल्यूशन है। साइड में देखें हमें तो रिलेवेंट पैरामीटर्स हैं, एवीआई फॉर्मेट के अंदर रिकॉर्ड करता है, एमपैग है इसके अंदर, और फिर यहाँ पर वीडियो रिजोल्यूशन के अंदर दो यहाँ पर चीज़ दी हुई है, वीडियो फ्रेम रेट है यहाँ पर थर्टी की, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। बॉक्स के नाम पर एक बहुत ही छोटा सा, जैसा अपना लोकल चाइना का जो चार्जर आता है उस तरह का बॉक्स हमें यहाँ पर मिला है। और इसके बाद में अगर हम इसको ओपन करें तो कुछ बहुत ही डायरेक्टली नॉर्मल सा ऐसे कुछ ओपन हो जाता है। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर, यहाँ पर है ये camera, इसके अलावा और कुछ नहीं है यहाँ पर, इसको साइड में रखते हैं। सो दोस्तों हमें जो बॉक्स में से मिला है एक ये मेन camera, इसके साथ में है हमारे पास में बहुत ही छोटा सा माइक्रो यूएसबी चार्जर है, जो एकदम पुरानी जो चार्जर आती थी ना चाइना वाले जो मोबाइल जो चार्ज होते थे उस तरह की एक पिन है। आ, इसके साथ में हमारे पास में है कुछ यहाँ पर स्टैंड्स हैं। सो यहाँ पर ये स्टैंड हो गया। इसके अलावा एक क्लिप है जो इसके अंदर लग जाएगी, और साथ में है S Q eleven full H D mini D V operating manual. So इसको आप अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हैं। सो, चलिए देखते हैं, सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं हमारे मेन camera पर। सो, दोस्तों ये है वो बहुत ही छोटा सा एकदम प्यारा सा camera, spy camera है। अगर मैं इसकी बात करूं यहाँ पर तो सामने की तरफ लेंस है, इसके साथ में यहाँ पर कुछ इंफ्रारेड लाइट दी हुई है तीन और तीन छः। एक अच्छी सी प्यारी सी स्ट्रीप यहाँ पर कलर के अंदर है। इसके अलावा यहाँ पर आपको ऊपर एक पावर की बटन मिलती है, उसके साथ में एक एम लिखी हुई है, एक और बटन है। क्या फीचर्स हैं और किस तरह से ये फंक्शन में काम करेगा वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। इसके साथ में आपको यहाँ पर माइक्रो एसडी का स्लॉट मिलता है। इस माइक्रो एसडी के अंदर आप मैक्सिमम सोलह जीबी तक ही लगा पाएंगे। अगर आप बत्तीस जीबी लगाएंगे तो नहीं वर्कआउट होने वाला है। इसके पास में हमें यहाँ पर मिलता है चार्जिंग के लिए एक सॉकेट, और बस इतना सा है इसके अंदर। अब हम इसको थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं सबसे पहले। सो दोस्तों चलिए अभी इसके अंदर हम लोग एक मेमोरी कार्ड लगा लेते हैं, और मेमोरी कार्ड है यहाँ पर, और मेमोरी कार्ड लगेगा कुछ इस तरह से। आप आराम से, ये मेरे पास में सोलह जीबी का मेमोरी कार्ड है और मैं इसको आराम से इसके अंदर पुश करता हूँ। कुछ इस तरह से यहाँ पर ये मेमोरी कार्ड बैठ चुका है। यहाँ पर ऑन ऑफ की बटन है, सो हम इसको दबा के रखेंगे तीन सेकेंड तक।
सो, जैसे ही दबा के रखते हैं यहाँ पर ब्लू कलर की एक लाइट आपके पास में ऑन हो जाती है। अब एक्चुअली देखिए ये ब्लू कलर की लाइट है। सो, जैसे ये ब्लू कलर वाली लाइट है, अगर हम यहाँ पर ये जो पावर की बटन है, यहाँ पर ब्लू कलर की लाइट है और यहाँ पर पावर की बटन है, इसको एक बार जस्ट क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये ब्लू कलर की लाइट करीबन तीन बार ब्लिंक होके फिर बंद हो जाएगी। मतलब कि इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग है वो ऑन हो चुकी है। और अभी आप जो सैंपल देख रहे हैं वो इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग के हैं। ये जो सैंपल आप देख रहे हैं उसके अंदर हमें जो ओवरऑल लग रहा है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि किस तरह की वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पर लग रही है। और ये जो वीडियो रिकॉर्डिंग है बहुत ही कॉमन है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आई पर्सनली अगर मैं आपको बात बताऊँ तो। और अब इसको अगर हमें वापस से रोकना है तो हम इसको वापस से यहाँ पर सिंगल क्लिक करेंगे और ये स्टॉप हो जाएगा। अगर मैं इसको यहाँ पर रेड के ऊपर रखता हूँ, मतलब एम दबाएंगे तो रेड कलर की बटन, रेड कलर की लाइट हुई। अब यहाँ पर मैं सिंगल क्लिक करूंगा तो आपका फोटो क्लिक होगा, जस्ट लाइक ये मेरा सेल्फी। सो आप इस तरह से इस छोटे से कैमरे से अपना सेल्फी भी निकाल सकते हैं। वीडियो एंड फोटो दोनों आप यहाँ से खींच सकते हैं। वीडियो होगा वो आपका यहाँ पर ऑडियो के साथ में रिकॉर्ड होने वाला है। अब इसके साथ में जो एसेसरीज हैं उसके बारे में बात करें तो ये एसेसरीज क्यों दी हुई है, चलिए देखते हैं। सो ये देखिए, ये एसेसरीज कुछ इस तरह की है और हम अपने इस camera को यहाँ पर कुछ इस तरह से माउंट करेंगे। आप ये देख रहे हैं यहाँ पर ये पूरा इसका बना हुआ है लगाने के लिए, बहुत ही डेडिकेटेड है। सो इस तरह से कुछ आवाज़ आ जाएगी। और ये camera जो है, अब इस कैमरे को आप कहीं पे भी क्लिपिंग कर सकते हैं कुछ इस तरह से, राइट। और इसके साथ में ये जो स्टैंड है, अब इस स्टैंड को अगर आप इसको परमानेंटली लगाना चाहते हैं तो स्टैंड को आप वॉल माउंट कर दीजिए और ये जो क्लिप है वो इसके अंदर कुछ इस तरह से फिट कर दीजिए। अब इसको आप जैसे भी मूव करना चाहें, जैसे भी लगाना चाहें, उस तरह से ये आपका आराम से लग जाएगा। दोस्तों जैसा कि अगर इसके अंदर आपको अगर टाइम सेट करना हो तो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर टाइम नहीं होता है। इसके अंदर जो बाय डिफॉल्ट जो फोल्डर बनते हैं, फोल्डर के अंदर एक आप ये जो टाइम वाला जो एक टेक्स्ट फॉर्मेट देख रहे हैं, उसके अंदर आप जो भी टाइम डालेंगे वही टाइम आपके वीडियो की स्क्रीन होगी, उसके अंदर आपको दिखाई देगा। सो दोस्तों कंप्लीट इसको करने के बाद में हमने कुछ इसके टेस्ट किए हैं, जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं। दिन का जो रिकॉर्डिंग है हमें यहाँ पर जो देखने के लिए मिला है टेस्ट के अंदर कि ओके ओके है, जितना बॉक्स के ऊपर लिखा गया उस हिसाब से यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। आ, बहुत ही जो चाइनीज़ वाली जो फीलिंग आती है वो यहाँ पर आपको क्लियर दिखाई देगी कि किस तरह की चाइनीज़ वाली फीलिंग है जो आप यहाँ पर फुटेज देख रहे हैं। नाइट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर नाइट की जो फुटेज है उसके अंदर ये सिर्फ शो पीस है, मतलब कि यहाँ पे नाइट के अंदर आपको अगर पूरा अंधेरा हो तो आपको कुछ नहीं दिखने वाला है। सो आप इसके अंदर अगर सोच रहे हैं कि नाइट में कुछ अच्छा रिकॉर्ड कर लेगा तो वैसा नहीं होने वाला है। सो, दोस्तों ये था हमारा प्रैक्टिकल एक रिव्यू इस camera के बारे में कि किस तरह का camera है। ओवरऑल ये चाइना है तो चाइनीज जैसा ही फीलिंग करवाता है। हाँ ठीक है, अगर आपको डे में कुछ ऐसा नॉर्मल सा कुछ रिकॉर्ड करने के लिए चाहिए तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर मैं स्टार की बात करूं तो फाइव में से टू स्टार में इस camera को देना चाहूँगा। और फिर भी अगर आप इस camera को खरीदना चाहते हैं, थोड़ा सा टेकी बनना चाहते हैं, इतने स्मॉल से कैमरे के साथ में अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आप इसको खरीद सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, वहां पर जाकर आप इसको Buy कर सकते हैं। बाकी आपको हमारा ये जो आज का रिव्यू वीडियो है वो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हम हमारे इस चैनल पर इसी तरह के camera से रिलेटेड रिव्यूज लेकर आते रहते हैं। सो मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ इसी तरह की नई इंफॉर्मेशन के साथ में। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।